कि नवस्कार दोस्तों कि सन्यासी एकेडवी में आपका स्वागत है दोस्तों जैसा कि कल की क्लास में हम लोग कांट की वायब्यराश की परिकल्पना की अध्यन किया है उसी भात ही आज हम लापलास के निहारी का सिध्धान्त का तो आज का जो टॉपिक है क्या है लाप लाश का निहारी का सिध्धान्त है यह कब दिये कहां के लापलास जी है इन सब की चर्चा कर लेते हैं तो आपका 1776 में प्रतिपादन किया क्या तो आपका 1776 में प्रतिपादन किया क्या तो लापलास का यह निहारी का परिकल्पना इनकी जो पुस्तक है किस पुस्तक में इसको प्रकासित किया थे इनकी पुस्तक है एक्सपोजीशन आफ आफ दा वर्ड सिस्टम इस बुक में इन्होंने इसको प्रतिपादित किया इस सिध्धांद का प्रतिपादन किया इन्होंने क्या कहा है इसको देख लेते हैं तो इस सिध्धांद के अनुसार सिध्धांद के अन्सार क्या है जिस आड़ पदहर्थ से सर्तंत्र की उत्पत्य हुई है वह्ण आरंभ में क्या था जो सुरु से कांट जी क्या कहें हैं कैंपिया क्या था घैस का घोला था ठंढा था फिर गोला है सब्सक्राइब की के इसे इता है उसके बाद बाहर निकलायए उससे पैसफ जक्राइब कि यह सुरू से ही गर्म था क्या था सुरू से ही गर्म था इसके बाद आपका यह यह जो है तक मोद्या में क्या था क्या था क्रथा यह क्या कर रहा था पुद्धाय कर रहा कर रहा- उश्मा गतिकी के नियमानुशार इस घालन करती निहारिका के टापमांन में कमी आने के साथ साथ आयतन में भी क्या होने होने लगता है और घटते तापमान एवं किसके साथ घटते-ас अयतन के आहारिका की घूर्णदर में सतत-ध्य थी हो रही थी जैसे भी क्या था यह आपका माली यह कि इनका क्या था घूरणन क्या था घूरणन हो रहा था कि राँब कर रहे थे अब यही एक क्या है निहारी का यही पिंड कर झाल है बात किये क्यां या गर्म है अब इन में क्या होता है जैसे संकुचन होता है कोटा हो जाता होता जाता है इनके घुरणन में क्या होती है बृध्धी होती चली जाती है और निहार के आगे देखते हैं कि निहार की घुरणन दर की बृधि से केंदृये गृतिये सक्ति जब इसके भूरणन में बृद्धी होती है इनका जो गुरुत्य सक्ति होती है केंद्रिये गुरुक्ति सक्ति की तुलना में केंद्र से बाहर की ओर लगने वाला अब केंद्रिये बल बढ़ जाता है क्या होता है अब केंद्रिये बल बढ़ जाता है जिससे आपका क्या होता है ऱगता है जिससे आपकामक्त भाग से प्रक्रों प्री चार्मकं क Najdha that had Halo ट सॉस्पर करने लगता है जैक करता है तक प्रक्रम करने लगता है जले को निम्मकरदार्थ भी ठंधा होने के क्रम में तथा संकुचित हो कर गनी भूत होता है क्या होता है गनी भूत होता है और यही गनी भूत ही पिंड ही आज क्या हैं यही घने भूत पिंड ही आज के ग्रह हैं जब की संकुचित होती निहारी का आपकी सूर्य है क्या है जो संकुचित होती निहारी का है वह सूर्य है और जो एक छल्ला निकला था उनहीं से ग्रहों का निर्मार हुआ है क्या हुआ है ग्रहों का निर्मार हुआ है छल्ला जो निकलेगा छल्ला इनके चारों तरफ जो छल्ला होगा वो क्या करेगा ग्रहों का निर्मार कर देगा यह हो गया अब इनकी कुछ आलोचनाएं हैं उनको हमको देखना है देखें फीगर क्या होगा यह आपका पहला फीगर यह क्या होगा तप्त गोला तप्त गोला है देख लो तप्त गोला है अब यह क्या कर रहा है भूरणन कर रहा है क्या है भूरणन कर रहा है अब इस गूरणन करते हैं अब इसी को सूर्य कह रहे हैं क्या कह रहे हैं सन अब यहां से क्या होता है एक तब तो छल्ला क्या करता है बाहर निकलता है क्या करता है बाहर निकलता है और जो बाहर निकलता है यही बाहर निकला हुआ छल्ला ही क्या होता है आपका तो यही बाहर निकला हुआ छला ही क्या करता है ग्रहों का रूप धारन करता है संगुचित ठंधा और संगुचित होते हुए ग्रह के रूप में क्या हो जाता है तो इन्होंने आपका यह बताया कि यह छला है और ग्रह और इनके परिता भी देखिए छोटे छोटे जो कान होंगे बचे हुए वो क्या हो जाएंगे उप ग्रह उप ग्रह यह क्या है अंट ग्रह और यह पूरा क्या है छल्ला है क्या है क्या है चल्ला है ऐसा आपका फीगर हो जाएगा यह आपकी निहारी का है इस निहारिका से क्या होगा एक छल्ला गहां बाहर होगा केंद्रिय भाग से एक छल्ला बाहर होगा वही छल्ला आपका क्या है उन्हें से ग्रहों की उत्पत्ति हुई है ऐसा आपका कौन बता रहा है तो आपके लापलास महोद है आये आलोचना कर लेते हैं आलोचना में क्य है क्योंकि फ़ी ग्रहों के पदार्थ ही उप यह तो आपका क्या होना चाहिए इसमें समांता होनी जाहिए바 परन्तु ऐसा नहीं है तथा यादि ग्रचला निहारी का से प्राप्त हुआ है तो सूर्य एवं ग्रहों में भी क्या होना चाहिए पदार्थों में इनके समानता पाई जानी चाहिए ऐसा भी नहीं है क्योंकि ग्रह भारी खनीजों से निर्मित हैं जबकि सूर्य हाइड्रोजन तथा हीलियम जैसे तत्तों से निर्मित है यह आपकी क्या हो गई इनकी आलोचना हो गई सेकेंड आलोचना क्या होती है कि सभी ग्रहे कि ही छल्ले से निर्मित है तो इनका क्या तल प्लेन जो होता है तल और नितल तो तल क्या होगा गूरणन तथा परिक्रमड की दिसा समान होनी चाहिए परन्तु क्या है परन्त ऐसा नहीं है कुछ ग्रह पस्चिम से पूर्व और कुछ ग्रह पूर्व से पस्चिम की गूर क्या करते हैं अब यह हो गया तो जिनमें आपका कौन कौन सा पूर्व से पूर्व और कौन सा पूर्व से पश्चिम है इसको भी बता दें तो पूर्व से पश्चिम की और जो घुरणन करने वाले रहां है सुरू से से कंड और नतिनम से से कंड बुद्ध के बाद क्या है मंगल गृत वे बुद्ध के बाद सुक्र गवध के बाद सुक्र पूर्वस EPA अरुधर क्या आरुण वरुण तो nar जो है वह क्या है पूर्व से पस्थिम घुरन करता है तो शुक्र और अरुण। दो ग्रहा है कौन सुक्र प्लस अरुण दो ग्रहा ऐसे हैं जो क्या करते हैं पूर्ब से पस्चिम की और क्या करते हैं घोरण करते हैं तो ये आपका ये अपकी आलोचना है इनिकी जो भाय ये चला आये सेम दिसा में घोमना चाहिए इसके बाद एक नया अब नया चला कब निकलेगा ये भी तो पूछा जा सकता है कि सुर्य से अब नया चला कब निकलेगा एक छला क्यों समत्ख्षर के नियमानुध निहारिका एवं छले से बने ग्रहों का क्या कॉर्णी समध्ग समान होना चाहिए परंतु ऐसा नहीं है क्यों तो यह सब पूचा जा रहा है इन से और आपका द्रब्यमान के आधार पर सूर्य का कोडिये संबेग अधिक जब की ग्रहों का कम होना चाहिए पर इसके विप्रीत की दसाप्राप्त नहीं होती तो ऐसा इनका क्या है ऐसा आपकी आल लाबलास की है ुष हा जाता है तो सबसे पहले किसकी है यह लापलाज खिये संत्रा सूंह दिये किस ban इस पुस्ताथ है उस्ञिए चनि कि पुस्तक यह कि से रहे हैं इतना जानना ज्यादा ज़रूरी है इसके बाद ये सब क्या है कहानी है कहानी है कि क्या है निहारी का है निहारी का गर्म है गर्म निहारी का क्या होती है धीरे-धीरे-धीरे-धीरे क्या होती है संकुचित होती है ठंडी होती है और इनमें घोरणन गती बढ़ती है घोरणन गती बढ़ने के कारण अभी केंद्रिये बल से जादा अभी केंद्रिये बल का प्रभाव हो जाता है जिससे क्या होता है इसके केंद्रिये भाग से एक छल्ला बाहर की और निकलता है और जो छल्ला बाहर की और निकलता है उन्हीं से ग्रहों का निर्माड हुआ है यह आपका हो गया कहानी खतम सिर् की चर्चा करूंगा तो चेंबर्टिलिंग की गहान पर कि अपना अगली क्लास में थैंक यू अलाफ यू